हेलो एब्रीबन आप सबका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल वॉरियर्स पे हम यहाँ पल आते हैं बहुत ही सारे इंपोर्टेंट एजुकेशनल टॉपिक्स और इसे हम समझाते हैं बहुत ही सरल बासा में तो सबसे पहले हम समझते हैं कि मोनोटोनिक रिजनिंग क्या है तो इन मोनोटोनिक रिजनिंग को टेकन कर लिया तो उसके बाद हम कोई भी इन्फोरमैशन उसके नौलेज़ बेडस में एड़ करते हैं या चेंज करते हैं तो वह कभी भी چE सेंज नहीं होगा वह सेम ही हो जैसा है वह जैसा है वैसा ही रहेगा रैट ओसका यूजस कभी भी其實 के लिए नहीं जो सकता अब मैं आपको इसको एक एक यह जो हमने definition हमने जो पढ़ी उसको मैं आपको एक example के थुरू समझाता हूँ कि समझे कि earth revolves around the sun यह हम सबको पता है कि earth क्या है sun के around वो गुमती है तो यह क्या है एक fact है और वो true है अब उसके knowledge base के अंदर हम जितनी भी information हम store कर ले हम सब यह बोलते हैं कि बाई चलो कि earth round नहीं ह जो moon है वो earth के around गुमता है हम किसी भी तरह का और जितना भी information है वो store कर ले अपने knowledge base में पर यह तो fact ही है कि earth revolves around the sun तो हम इसको change नहीं कर सकते कि बाई अर्थ तो sun के around ही गुमता है वो तो fact है और वो true ही है अब देखते है कि non-monotonic reasoning क्या है in non-monotonic reasoning some conclusion may be invalidated if we add some more information to our knowledge base right तो non-monotonic reasoning के अंदर क्या है कि जो हमारा conclusion है वो हर बार सही हो ऐसा मुमकिन नहीं है right कभी कभी बार हमारा conclusion आया वो गलत भी हो सकता है so इसके अंदर जो हम जो कोई information हम उसको add करते है उसके knowledge base के अंदर तो वो ऐसा नहीं है कि वो सही होगा जो हमारा conclusion आया वो right अब देखते है कि यह क्या करता है non-monotonic reasoning क्या करता है वो deals with incomplete and unsuntie models right वो incomplete और unsuntie model के साथ deal करता है right अब इसको हम इस definition को हम एक example के थुरू समझते है right अब आप देख रहे है कि इस side मेंने क्या लिखा है कि birds can fly right और penguins can not fly and tt is a bird तो आप देख रहे है कि यह 3 जो मैंने sentence लिखे उसका conclusion क्या निकलता है तो tt can fly right तो यह तो सही है यह conclusion हमारा आ गया कि tt can fly right अब यह 3 जो है उसके अंदर में एक और sentence add करता हूँ कि tt is a penguin right अब जैसे ही मैंने यह tt is a penguin वाला sentence इसके अंदर add करूँगा तो क्या होगा कि जो उसका conclusion आया था वो invalidate हो जाएगा कैसे क्योंकि tt is a penguin but penguin cannot fly so it invalidate the conclusion right guys so guys मैं ऐसा रखता हूँ कि आपको यह video पसंद आ गया होगा कि monotonic reasoning क्या है और non monotonic reasoning क्या है आपको यह पसंद आया तो इसे like कीजिए कुछ बहुत ज्यादा पसंद आया तो इसे share कीजिए और बहुत बहुत ज्यादा पसंद आया तो इसे subscribe जरूर कीजिए thank you guys